Hello students, I am Sadhana Kumari from Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan Darbhanga, वर्ग पंचम, विषय संस्कृत। बच्चों, आज मैं आप सबके लिए Sanskrit Vyakaran से Shabdroop, जो कि जिसका कि शीर्षक तत् है। तत् का मतलब होता है वह, यह पुल्लिंग में है। जैसे आ, ही का मतलब होता है वह, जो पुल्लिंग के लिए होता है, तो यह तत् मतलब वह होता है पुल्लिंग के लिए। तो आइए इसका मैं शब्द रूप आपको विभक्ति, इसकी सभी विभक्तियों, सातों विभक्तियों एवं तीनों वचनों में पढ़कर बताती हूँ, ताकि आप सब बच्चे भी इसे अपनी कॉपी में लिखकर अच्छे से याद कर सकें। बच्चों, यह है तत्शब्द रूप। तत् का मतलब होता है वह। इसके मैं सातों विभक्तियों के साथ इसके तीनों वचनों के रूप को जो है मैंने लिखा है और आपको पढ़कर बताऊंगी। आप सभी बच्चे भी ध्यानपूर्वक इसे अपनी कॉपी में लिखकर अवश्य याद कर लीजिए। प्रथमा विभक्ति, इसका एक वचन है सह, द्विवचन है तौ और बहुवचन है ते। द्वितीय विभक्ति का एक वचन है तम, द्विवचन है तौ और बहुवचन है तान। तृतीया विभक्ति का एक वचन है तेन, द्विवचन है ताभ्याम और बहुवचन है तैः। चतुर्थी विभक्ति का जो है एक वचन तस्मै, द्विवचन ताभ्याम और बहुवचन है तेभ्यः। पंचमी विभक्ति का एक वचन है तस्मात्, द्विवचन है ताभ्याम और बहुवचन है तेभ्यः। षष्ठी विभक्ति का एक वचन है तस्य, द्विवचन है तयोः और बहुवचन है तेषाम। सप्तमी विभक्ति का एक वचन है तस्मिन्, द्विवचन है तयोः और बहुवचन है तेषु। इस प्रकार से सातों विभक्तियों का जो में जो तत्शब्द रूप तत् वह का पुल्लिंग, पुल्लिंग में है यह तत्शब्द रूप। तत् का मतलब होता है वह, जिसका कि शब्द रूप बनता है सह तौ ते, यह पुरुष के लिए होता है। तो यह इसके सातों वचनों के साथ तीनों विभक्तियों, सॉरी, सातों विभक्तियों के साथ मैंने तीनों वचनों को लिखकर पढ़कर आपको बता दिया। एक बार मैं फिर बता देती हूँ कि इसकी सभी विभक्तियों को ध्यान से देखिए। प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी एवं सप्तमी, यह सातों विभक्तियां हैं एवं यहाँ पर तीनों वचन वचन हैं। तो तीनों वचनों के रूप को एक बार मैं फिर से पढ़कर आपको बचा बता देती हूँ ताकि आप सही उच्चारण के साथ इसे पढ़कर याद कर सकें। सह तौ ते, तम तौ तान, तेन ताभ्याम तैः, तस्मै ताभ्याम तेभ्यः, तस्मात् ताभ्याम तेभ्यः, तस्य तयोः तेषां, तस्मिन् तयोः तेषु। इस प्रकार यह शब्द रूप जो है आप सभी बच्चे अपनी कॉपी में लिखकर अवश्य याद कर लीजिएगा। आपके आगे की कार्य को लेकर मैं फिर उपस्थित होंगी, तब तक के लिए धन्यवाद।